जब आपका कंप्यूटर ख़राब होता है तो ऐसा लगता है कि चलिए ठीक ठीक हो जाएगा, लेकिन जब आपका hard drive ख़राब होता है तब थोड़ा डर लगता है कि hard drive के अंदर बहुत ज़्यादा डेटा है, वो डेटा रिकवर हो सकता है कि नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं hard drive data recovery के बारे में डिटेल में बात करूंगा कि कैसे hard drive से डेटा आप रिकवर कर सकते हो। दोस्तों hard drive का 70% hard drive ख़राब होता है pcb फेलियर की वजह से। क्या होता है, जब pcb hard drive work करता है तो 12 वोल्ट और 5 वोल्ट सप्लाई इनपुट होता है मोटर कंट्रोलर आईसी और मेन आईसी में। ये 12 वोल्ट और 5 वोल्ट टीवीएस डायोड के द्वारा motor controller IC and main IC में जा, जाते हैं। लेकिन जब एबनॉर्मल एबनॉर्मल वोल्टेज जाते हैं, यानी कि हाई वोल्टेज जाते हैं, या फिर जब आपका hard disk बहुत दिन तक यूज़ नहीं किया है आपने, तो इस वक्त आपका टीवीएस डायोड शॉर्ट हो सकता है। और टीवीएस टीवीएस डायोड अगर शॉर्ट हो गया तो पावर सप्लाई ऑफ हो जाएगा, आपका hard disk डेड दिखाएगा। तो दोस्तों क्या होता है कि हर एक hard drive के pcb में प्रोटेक्शन डायोड और या फिर इंश्योरेंस रेजिस्टेंस होता है जो पहले जल जाता है। जब एबनॉर्मल वोल्टेज hard disk के अंदर इनपुट होता है, यानी कि बारह वोल्ट से ज़्यादा या फिर फाइव वोल्ट से ज़्यादा वोल्टेज hard drive में इनपुट होता है, तो तब आ, क्या होता है कि आ, जो प्रोटेक्शन डायोड है या फिर इंश्योरेंस रेजिस्टेंस है वो जल जाता है, आपका hard disk सेफ रहता है। तो जो 2.5 इंच लैपटॉप का hard drive है वहाँ पे प्रोटेक्शन डायोड नहीं है, वहाँ पे है इंश्योरेंस रेजिस्टेंस जो प्रोटेक्शन डायोड की तरह ही काम करता है। तो दोस्तों इस सिचुएशन में hard disk के जो रिपेयर recovery है वो दो मेथड मेथड में हो सकता है। एक नंबर है रिपेयर और दूसरे है रिप्लेसमेंट। दोस्तों hard disk repair करने से पहले hard disk का जो pcb है उस pcb को समझ लेना बहुत ज़रूरी है। तो आ, मेरे पास कुछ pcb है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये सब pcb मेरे पास है hard drive का। इस pcb को आ, समझने की बहुत ज़रूरी है। तो चलिए pcb के बारे में बात करते हैं।
दोस्तों इस pcb में ये जो दो डायोड आप देख रहे हैं, ये दो डायोड है आपका टीवीएस डायोड। ये दो डायोड टीवीएस डायोड है, एक डायोड 12 वोल्ट के लिए और एक डायोड 5 वोल्ट के लिए। और ये है आपका रैम चिप, ये मेन आईसी और ये आपका मोटर कंट्रोलर आईसी। ये जो आईसी टाइप आप देख रहे हैं ये होता है pcb का बायोस। ये जो कनेक्टर है ये मोटर कनेक्टर है और ये डेटा कनेक्टर है। और ये तीन जो कंपोनेंट आप देख रहे हैं ये कॉयल होता है और कुछ कैपेसिटर और रेजिस्टेंस होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये जो है ये रेजिस्टेंस है। और, अ, दो एक hard disk का pcb में जीरो वोल्ट का, अ, जीरो ओहम का रेजिस्टेंस रहता है जो, अ, फ्यूज़ की तरह काम करता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एबनॉर्मल वोल्टेज के द्वारा जब आपका, अ, pcb बर्न हो जाता है तो पहले उस रेजिस्टेंस डेड हो जाता है, फिर लाइन ऑफ हो जाता है। तो उस रेजिस्टेंस को, अ, चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसको, अ, निकालने के बाद कोई वायर के द्वारा उसे कनेक्ट कर देने के बाद कनेक्ट कर दिया तो आपका, अ, hard disk ओके हो सकता है। दोस्तों ये हो गया आपका, अ, pcb. फिर, फिर एक बार बता देता हूँ pcb को, अ, अच्छे तरह से समझ लीजिए। ये दो आपका टीवीएस डायोड, टीवीएस डायोड का जो चेक करने का तरीका है वो तरी-, तरीका मैं बाद में बता दूंगा next video में। ये आपका बायोस, बायोस को आप कैसे स्वाइप करना है दूसरे, अ, मदरबोर्ड, दूसरे, अ, pcb में, hard disk pcb में, वो भी मैं बता दूंगा। ये आपका मेन आईसी, ये आपका रैम चिप, ये हो गया मोटर कंट्रोलर आईसी, ये मोटर कनेक्टर, ये डेटा कनेक्टर। बाकी सब जो देख रहे हैं आप कुछ छोटे-छोटे कंपोनेंट लगा हुआ है जो है, अ, नॉन पोलराइज कैपेसिटर, अ, कॉयल और रेजिस्टेंस। तो दोस्तों, अ, अ, मैं, अ, दूसरे वीडियो में मैं एक एक कंपोनेंट के बारे में डिटेल में बात करूंगा कि कौन सी कंपोनेंट, अ, में कितने वोल्टेज, अ, चाहिए और, अ, कैसे काम करता है pcb, और टीवीएस डायोड और अदर्स जो कंपोनेंट लगा हुआ है वो कैसे चेक करें, अ, यानी जो मोटर कंट्रोल आईसी है वो ख़राब है कि नहीं है वो कैसे चेक करें, जो मेन आईसी है ये ख़राब है कि नहीं है वो कैसे चेक करें, इसके बारे में मैं next video में बात करूँगा।